तो आज हम बनाने वाले हैं इलस्ट्रेटर में जीमेल का लोगों तो सबसे पहले आपको आपको इलस्ट्रेटर को ओपिन करना है और यहां पर सिंपल आपको रेटेंगल टूल का यूज करना है यहां पर आपको बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे लेकिन यहां पर ले सकते हो keyboard से और इसको ड्रैक करकि आपने इसको center में लगाना है और इसके बाद आपने यहां पर direct selection और यहां पर selection tool आपको दो मिल जाते हैं तो उसमें क्या है कि आपको direct selection से इसको select करना है direct selection से select करने का यह फाइदा होता है कि आपका जितना शेफ होता है वो पूरा selecting हो जाता है और यहां से मैं save tool का use कर रही हूं अपका shape जो है वो अलग-अलग पार्ट में divided हो जाता है तो इस जलिक मैंने इसको अलग-अलग कर दिया है और simple यहां से आप color change कर सकते हैं तो यह अभी जैसे कि मैं अभी color change कर रहे हूं तो यह क्या होता है कि आपका अभी यह मेरे direct selection जे पूरा path जो है वह पूरा select है तो अभी में इसका color दूंगी तो यह पूरा color आजाएगा क्योंकि अभी तो इसका shape से मैंने इसको अलग किया था बट अभी अभी भी यह अलग न रही हूं और यह वाला जो है इसको हमने ड्लीट कर देना है सिम्पल उपर वाला का भी आपने ड्रीट कर देना है और इसका कलर सेंद करना है इसका कलर होगा रेड़ और यहां पर इसका वी कलर हमने इसको थोड़ा हलका रेड़ मैंने रखा है और इसका आउट लाइन हमने हटाना है तो सबको अपने स्लेक्ट करना है उसके बाद इसका आउट लाइन हटा देना है अब इसका हमने फूरा स्लेक्ट करना है डायर्क सेलेक्शन डूल से और इसका एक कॉपी लेना है तो सबसे पहले माउस से अपने राइट क्लिक करना है वहां से ट्रांसफॉर्म को मिल जाएगा इसका कॉपी लेना है अब इसको आपने ट्रैक करना है और इसको अच्छे से सेंटर में लगाना है अब यहां से अलग अलग लियर है सिंपल इसका हमने कलर चेंड करना है अब इससे डारेक्शन से में इसको स्लेक्ट करके इसको ड्रैक करूंगी तो यह सारे पार्ट जो है वो गलत तरीकों से हो जाएगा तो इसको हमने बार में करना है सबसे पहले हमने कलर को फिल करना है तो यहां पर ग्रीन कलर इसमें यल्लो कलर जाएगा तो इस तरीके से कलर आपने फिल करना है नीचे वाला पाट का भी हमने ऐसे हम ऐसे ही कलर को फिल करना है इसका ग्रीन कलर होगा इसके बाद डाइक से अपने अपको थूड़ा सा उपर वाला करके इसको ड्रेक करना है और यह दोनों पाट एक साथी मीचे आएगा क्योंकि यह दोनों एक साथी सिलेक्ट हो गया है आप सेंपल ऐसे ही हमने मीचे वाला का भी करना है और इसको ड्रैक करना है हमने एक साइट का करना है तो इसलिए इसको अलग-अलग सेलेक्ट करके भी आप कर सकते हैं एक साथ भी कर सकते हैं अब इन दुनों को स्लेक्ट करना है और यहां से आपको ग्रूप करना होगा या आप जॉइन कर सकते हैं इसको मैं ग्रूप कर देती हूँ एक साथ जोड़ जाएगा इसके बाद यहां पर डारेक्ट सेलेक्शन में इसको सेलेक्ट करके थोड़ा साइज को मैं पतला कर देती हूँ बहुत जादा मोटा हो गया तो इस तरीके से आप बना सकते हैं बहुत ही आसान है आप